Hello everyone, you are welcome to Best Notes Tutorial. Today we will we will be talking about Kamala Surayya और कमला दास और पेन नेम है उनका माधवा कुट्टी। हम आज इनके बारे में बात करेंगे। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था थर्टी फर्स्ट मार्च 1934 को और जो डेथ हुई थी वो 2009 में 31 मई। तो आप लोगों को ये एक रीजनिंग के तौर पे आप याद रख सकते हैं कि थर्टी वन थर्टी वन ऑल राइट, दोनों में, और मार्च मार्च तो एम एम से स्टार्ट हो रहा है, तो बड़ा ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन है, आप लोगों को इसे याद रखने में प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप लोगों को नहीं पता तो हमारा जो कोर्स है पूरा लेक्चरर का वो आप ले सकते हैं, पूरा पीडीएफ कोर्स है तीन पार्ट में। आपको पहले जो टोटल राइटर्स हैं वो मिलेंगे, उसके साथ में हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर और लिटरेरी टर्म्स आपको मिलते हैं, और फिर आपका जो ग्रामर है वो टोटल आपको ग्रामर पोर्शन मिलेगा पीडीएफ और वीडियो फॉर्मेट में। और फाइनली हमारे जो टोटल राइटर्स हैं उनके पर्टिकुलर एमसीक्यूज़ आपको मिलेंगे जो कि नियर बाय आपके 3000 प्लस हैं। तो ये कोर्स आप ले सकते हैं, व्हाट्सएप पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के फिर से इसे वापस आते हैं अपने लेसन पे। माधवा कुट्टी उनका नाम था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका है जो पेन नेम है। हर वीडियो में मैं आप लोगों को पेन नेम जो बताता हूँ, आप लोगों को उनकी उसकी एक अलग लिस्ट बनाते हुए चलनी है और उन्हें याद करना है, क्योंकि इससे आपका एक नंबर का जो क्वेश्चन है वो ज़रूर आएगा या एक या दो क्वेश्चन आपके ज़रूर आएंगे। उनका जो मैरिड नेम था, मीन्स शादी के बाद जो उनका नाम था वो था आपका कमला दास। तो ये आपको याद रखना है कि कमला दास उनका शादी होने के बाद उनका नाम हो गया था। उनका जो जन्म हुआ था वो आ, केरला में हुआ था और जो प्रेजेंट डे केरला है, और वो मलयालम उनकी लैंग्वेज भी थी। तो आप जान सकते हैं कि she was Kamala Das was an Indian poet in English as well as an author in Malayalam from Kerala, India. Her popularity in Kerala is based chiefly on her short stories. अगर उनकी देखी जाए कि उनकी जो पॉपुलैरिटी थी केरला में वो शॉर्ट स्टोरीज़ और उनकी ऑटोबायोग्राफी के लिए थी, बट उन्हें वाइडली अगर जाना जाता है तो पोइट, एज अ पोइट भी उन्हें वाइडली जाना जाता है। अगर हम देखें कि उनके जो टॉपिक ऑफ राइटिंग था जिस पे उन्होंने सबसे ज़्यादा लिखा है तो वो था उनका women's issues, child care, politics among others. और जो सबसे बेस्ट uh, माना जाता है उनकी राइटिंग में वो था her open and honest treatment of female sexuality. अब इसमें क्वेश्चन किस तरह से आता है कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि honest treatment of female sexuality किस पोइट का है, तो कमला दास, टी एस इलियट और एक दो राइटर और दे दी जाएंगे, ओके, जो पोइट दे दी जाएंगे, और आ, तो आपका जो आंसर होगा वो है कमला दास। तो आपको ध्यान रखना है कि जो Open and honest treatment of female sexuality था वो किसका था? तो अभी आगे हम आ, उनकी अगर पोइट्री देखेंगे आप तो आपको बहुत सारी ये चीज़ें देखने को मिलेगी। Free from any sense of guilt infused her writing, तो जो उनके अंदर एक सेंस ऑफ गिल्ट कभी नहीं रहा। With power and she got hope after freedom, but also marked her as an iconoclast in her generation. अब इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है उनकी डेथ, कि उनकी जो डेथ हुई थी वो थर्टी फर्स्ट मई 2009 को हुई थी, जब वो एज 75 थी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि उनकी एज कितनी थी, तो एज थी उनकी 75 जब उनकी डेथ हुई थी। ये भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऑलराइट, कि बहुत ही टिपिकल हो जाता है कि जब किसी का पर्टिकुलरली किसी की एज पूछ ली जाती है कि वो किस एज में उनकी डेथ हुई थी, तो ये काफ़ी टफ हो जाता है याद रखना। लेकिन आप लोगों को ये याद रखना है और होपफुली आपने अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको याद रहेगा। थर्टी फर्स्ट मई, थर्टी फर्स्ट मार्च, ऑलराइट, तो इस तरह से आपको रीजनिंग से ये याद रखना है। अर्ली लाइफ के बारे में बात करें तो उनका जो जन्म हुआ था वो मालाबार डिस्ट्रिक्ट, उस तरह उस टाइम पे ये ब्रिटिश इंडिया का पार्ट था और केरला में उनका जन्म हुआ था। यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आगे चलते हैं, लिटरेरी करियर में बात करें तो हमने ऊपर भी देखा कि जो उनकी शॉर्ट स्टोरीज़ थी मलयालम में वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वहाँ पर उन्हें सबसे ज़्यादा मलयालम स्टोरीज़ की वजह, शॉर्ट स्टोरीज़ की वजह से याद किया जाता है। And she was also columnist, वो कॉलम्स के लिए भी लिखा जा, लिखती थी। एक यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट जो uh, उनकी कोटेशन है, poetry does not sell in this country, means उन्होंने इंडिया के बारे में लिखा था poetry does not sell in this country, ये था। But her fortnight columns which sounded off on everything from women's issue and child care to politics were popular. और अगर हम लेकिन उनकी जो कॉलम्स वो लिखा करती थी और उनकी जो पोइट्री उन कॉलम्स में आया करती थी वो वुमेंस इशू के बारे में और चाइल्ड केयर के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में, ये सारी चीज़ें वहाँ पर इम्पोर्टेंट थी और बहुत ज़्यादा पढ़ी जाती थी। लेकिन फिर भी उनकी एक कोटेशन थी, ये पूछा जा सकता है कि poetry does not sell in this country किसने ये कोटेशन लिखी है। आगे चलते हैं, समर इन कैलकाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट उनका वर्क है और इसमें ये Kamala Kamala's first book of poetry Summer in Calcutta was a breath of fresh air in Indian English poetry. और जो समर इन कैलकाटा थी वो इम्पोर्टेंट है कि कमला दास की जो फर्स्ट पोइम है वो कौन सी है, Summer in Calcutta. She wrote chiefly of love, love its betrayal and consequent anguish. तो उनका जो थीम बोलें अगर हम उनको तो वो uh, एक तो ओपननेस, ओके, एंड uh, लिखने में जो उनका ओपननेस था और उन्होंने जो लिखा वो लव, बिट्रियल, धोखे के बारे में, and the consequent anguish, anguish means होता है कष्ट, तो इन चीज़ों के बारे में लिखा। ये आप वोकेबलरी के लिए याद रख सकते हैं एंग्विश वर्ड को। एंग्विश मीन्स होता है दुख, कष्ट। तो mister miss Das Abandoned the certainties uh, offered by an archaic and somewhat sterile aestheticism of an independence of mind and body at the time when Indian poets were still governed by 19th century diction, sentiment and romanticized love. तो जो 19th century, अ, जो उस टाइम पे जो इंडियन पोइट्स थे वो सभी लोग क्या फॉलो कर रहे थे, नाइनटीन सेंचुरी डिक्शन। और यहाँ पे अगर डिक्शन के बारे में बात करें तो डिक्शन मीन्स होता है writing style of a poet और अ राइटर, और सेंटिमेंट और रोमांटिसाइज्ड लव, सारे लोग इन चीज़ों के बारे में लिख रहे थे। लेकिन जो मिस दास थी, मिस दास ने इन चीज़ों को छोड़ दिया। उनकी ये आर्किएक, ऑलराइट, तो आर्किएक मीन्स होता है बहुत, अ, जो ओल्ड फैशन हो जाती हैं जो चीज़ें, उन्हें हम आर्किएक बोलते हैं, पुरानी। तो ये भी आप रख सकते हैं अपनी वोकैब के लिए, एंग्विश, आर्किएक, इस तरह के वर्ड्स, डिक्शन, ये सारे वर्ड्स जो भी आते हैं। एक्चुअली कई बार, अ, बहुत सारे पूछते हैं कि हमें वोकैबुलरी किस तरह से प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो अगर आप लिटरेचर पढ़ रहे हैं तो लिटरेचर में बहुत सारे ऐसे वर्ड्स आते हैं जो कि आपकी वोकैबुलरी को स्ट्रॉन्ग करते हैं, अगर आप उनको, अ, एक्टिवली आप उन चीज़ों को ग्रैस्प करने की कोशिश करेंगे तो। ओके, तो उस ट-, उस टाइम पर जो इंडियन पोइट्स थे उनका जो पूरा फोकस था वो नाइनटीन सेंचुरी डिक्शन पे था, मीन्स वो यूज कर रहे थे उसको, लिखने का जो उनका तरीका था, सेंटिमेंट्स, वही सेंटिमेंट्स यूज कर रहे थे लिखने के लिए, रोमांटिसाइज लव। लेकिन उस जो कामला दास थी उन्होंने इसे एबंडन कर दिया और नई तरीके की पोइट्री लिखनी शुरू कर दी। The descendant next जो वर्क है उनका, हर सेकंड बुक ऑफ पोइट्री, ये उनकी सेकंड बुक ऑफ पोइट्री है, ये आप लोगों को याद रखना है। फर्स्ट समर इन कैलकाटा थी और जो सेकंड बुक है उनकी वो है आपकी the descendant. The descendant was even more explicit urging women to, अब यहाँ पर, अ, ये कुछ लाइंस है, इन लाइंस को आप लोग देख सकते हैं। Uh, gift him what makes you women, the scent of long hair, the musk of sweat between the breast, the warm shock of menstrual blood and your endless female hungers. So these lines were from, uh, the line. They, this, uh, directness of her voice led to comparison between, uh, Margaret Duras and Sylvia Plath. तो उनका जो कंपैरिजन पूछा जा सकता है कि उनका जो कंपैरिजन किया जा, किया जाता है वो किससे किया जाता है, तो सिल्विया प्लैथ, uh, बहुत इम्पोर्टेंट पोइट है और उनसे उनका कंपैरिजन किया जाता है। At the age of 42 she published, uh, daring autobiography My Story. It was originally written in Malayalam. तो आपको ध्यान रखना है कि उनका जो, अ, स्टोरी थी, ऑटोबायोग्राफी थी, वो बहुत ही ओपन थी, तो उन्होंने इसे 42, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट, इसमें आप लोगों को कितने फैक्ट याद करने हैं मैं पहले ही बता चुका हूँ आप लोगों के, फैक्ट वाइज याद करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे आपका इंटरव्यू नहीं है, आप जितना ज़्यादा याद कर सकते हैं, रट सकते हैं, उन्हें रटिए। और आप एक बार एग्जाम क्लियर कर लिया आपने तो उसके बाद आपको कोई कुछ नहीं पूछेगा। ऑलराइट, तो डायरेक्टली आपके पास जॉब होगी। तो आप लोगों को इसे समझने के बजाय जितने ज़्यादा, आ, खुद को चैलेंज कर सकते हैं रटने के लिए तो रटिए।
तो उन्होंने जो ऑटोबायोग्राफी पब्लिश की थी वो एज 42 में की थी। एक तो पहली चीज़ आपको याद हो गई। दूसरी है जो ऑटोबायोग्राफी का जो इंग्लिश में नाम था वो था माई स्टोरी, ये आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। तीसरा है कि ये जो ओरिजिनली लिखी गई थी वो लिखी गई थी मलयालम, और मलयालम में जो चौथा है कि उसका नाम था एंटिक कथा। ऑलराइट, तो ये चीज़ें आप लोगों को later she translated into English, और बाद में उसे ये एंट कथा जो है मलयालम में उन्होंने इसको ट्रांसलेट किया था किसमें, माई स्टोरी में, इंग्लिश में जब पब्लिश हुआ था। तो इतने फैक्ट आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, कहीं से भी कुछ पूछा जा सकता है। Later she admitted that much of the autobiography had fictional elements, और बाद में पहले उन्होंने कहा कि ये बहुत ओपन और मेरी जो है बिल्कुल ओपन है, लेकिन बाद में उन्होंने ये भी एडमिट किया कि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें फिक्शनल है, मीन्स उनके रियल लाइफ से रिलेटेड नहीं थी। तो उनका जो लिखना था, some people told me that writing an autobiography like this with absolute honesty keeping nothing to oneself is like doing a striptease. True, maybe I will firstly strip myself to, uh, of clothes and ornaments, then I intend to peel off this light brown skin and shatter my bones. At last, I hope you will be able to see my homeless, often intensely beautiful soul deep within the bone, deep down under, beneath even the, the marrow, in a fourth dimension. An introduction is very bold poem in which she expresses her true feeling about uh, men. तो ये उन्होंने अपने बारे में लिखा था। इसकी कोई भी एक लाइन पूछी जा सकती है, बीच से पूछा जा सकता है कि ये किसकी लाइन है या कहाँ से है। तो ये एक्सर्प्ट था from translation of her biography in Malayalam Antkatha. तो एंटकथा से ये लिया गया है और ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में। तो इनमें जितनी ये लाइंस हैं आप लोग इसे थोड़ा सा पढ़ लीजिए और इसे रिलेट करने की कोशिश कीजिए कि ये कमला दास से है, क्योंकि इतनी सारी पोएम चीज़ें एग्जैक्टली याद रखना मुश्किल होता है, लेकिन एटलीस्ट हम एक फील ले लें कि कौन राइटर किस तरह से लिखता है। तो अगर हमें 50% चांसेस मिलते हैं किसी चीज़ को सेलेक्ट करने के ऑप्शन को, तो हम एग्जैक्टली अगर हमें पता है कि सेक्सुअलिटी और ओपननेस के बारे में कौन लिखता है तो हम कमला दास को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब अगला हम पढ़ेंगे एन इंट्रोडक्शन के बारे में। Kamala's An Introduction is an autobiographical poem written in colloquial style. So जो an inter introduction poem है उनकी वो एक colloquial style में लिखी गई है। आ, ये बाय ऑटोबायोग्राफिकल भी है। तो मोस्ट ऑफ जो वर्क्स हैं, मोस्ट ऑफ जो पोएम है वो उन्होंने अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए लिखे हुए हैं। She presents her feeling and thoughts in a bold manner, और ये उनका एक हम कह सकते हैं क्वालिटी है कि वो सभी अपनी पोइट्री में एक तो ऑटोबायोग्राफिकल टोन आपको मिलेगी, दूसरा वो बोल्ड मैनर्स में सभी चीज़ें ओपनली लिखती हैं। She realizes her identity and understand that it is the need of every woman to raise a voice in the male dominated society. और वो चाहती हैं कि जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है उसमें हर वुमेन को अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। The poet longs for love, it is the result of her loneliness and frustration. और जो पोइट है वो लव को चाहती हैं और ये सभी उनकी लोनलीनेस, लोनलीनेस वो इनसाइड जो उनकी फीलिंग है लोनलीनेस की और फ्रस्ट्रेशन की, उन सभी चीज़ों को वो एक्सप्रेस करती है। A hot noon in Malabar, the poem A Hot Noon in Malabar is about climate surrounding in a town in Malabar. ये जो है मालाबार के बारे में लिखी गई है, ये क्लाइमेट के बारे में और वहाँ के सराउंडिंग के बारे में लिखी गई है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन जो दिया गया है वो मालाबार का दिया गया है। The people may be annoyed by the heat, dust and noise, but she likes it. ना उसने शो किया है यहाँ पर कि जो लोग हैं वो हीट, डस्ट और नॉइज़ से, मालाबार की हीट, डस्ट और नॉइज़ से सभी लोग अनॉयड हैं, परेशान हैं, बट जो पोइट है वो इसे पसंद करती है। She longs for the hot noon in Malabar because she associate with it with the wild man, wild thoughts and wild love. और जो वहाँ का जो हॉट नून है वो उसे किस चीज़ का, अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि जो हॉट नून है वो आ, किस चीज़ का सिंबल है या किस चीज़ का सिंबल हो सकता है, तो ये आपका होगा wild man, wild thought and wild love. तो और दूसरी तरीके से यही सेम क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि जो वाइल्ड मैन, वाइल्ड थॉट और वाइल्ड लव को किस पोएम में रिप्रेजेंट किया गया है, तो आपका आंसर होगा a hot noon in Malabar. और तीसरे, तीसरे तरीके से the same question can be asked, तो सेम क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो the man, wild thought and wild love जो है उसे किस चीज़ से, uh, किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया है, तो वो है आपका the hot noon. It is a torture for her to be away from Malabar. और जो पोइटिस है, जो कवित्री है, वो मालाबार से जब अलग रहती है, दूर रहती है, तो उसके लिए ये एक टॉर्चर की तरह है। Kamala Surayya is essentially known for her bold and frank expression. इसके बारे में हम काफ़ी ज़्यादा बार बात कर चुके हैं कि वो अपने बोल्ड और फ्रैंक एक्सप्रेशंस के लिए जानी जाती है। The prominent feature of her poetry are an acute obsession with love. तो उन्हें बहुत ज़्यादा क्या है, obsession of with love and use of confession, ये बहुत ज़्यादा उन्होंने यूज किया है अपनी पोइट्री में।
The main theme of her poetry is based upon freedom, love and protection. वो अपनी जो पोइट्री रखती हैं उसकी जो थीम उनकी रहती है, मेन थीम वो फ्रीडम पे है, लव पे है और प्रोटेक्शन पे है। She wrote on diverse range of topics, even disparate, uh, from the story of a poor old servant about the sexual disposition of upper middle class women living near a metropolitan city or in middle of the ghetto. Some of her better known stories include, uh, Pakshud, uh, Manam, and these all are, uh, actually short stories in, uh, Malayalam, so you can say, uh, you can read and you can remember, but actually because we have only poetry, so we will be doing discussion over the poetry. Her works are also available in French, Spanish and Russian and German and Japanese. उनके जितने works हैं वो, अ, स्पेनिश, रशियन और जर्मन में भी उनका ट्रांसलेशन किया गया है। कमला सुरैया वाज कन्फेशनल पोइट। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है कि कन्फेशनल पोइट इनमें से कौन सी है, तो Kamala Surayya will be the answer. ये आंसर आपका कमला सुरैया होगा। तो इस वर्ड को ज़रूर याद कर लीजिए, कन्फेशनल पोइट। कन्फेशनल पोइट अगर आता है तो श्योरली उसका आंसर क-, कमला दास ही होगा। उनका जो, आ, उनको सिल्विया प्लैथ से, एनी सेक्सटन से एंड रॉबर्ट लोवेल से, इन, इन सभी पोइट से उनको कंपैरिजन किया जाता है। She has also held position as vice chairperson in Kerala Sahitya Akademi, और उन्होंने केरला साहित्य अकादमी में उनको, अ, वाइस चेयरपर्सन के तौर पर भी रखा गया था। Chairperson in Kerala forestry board, president in Kerala children's film society, editor of poet magazine. और तो यहाँ पर आपको वो पूछा जा सकता है कि किस मैगजीन में वो उन्होंने एज एन एडिटर काम किया था, तो उन्होंने एज एन एडिटर जो काम किया था वो पोइट मैगजीन में किया था। Poetry editor of Illustrated Weekly of India. तो ये सारे नाम आपको एटलीस्ट इन लोग इनको पढ़ लीजिए आप अच्छे से, इसकी लिस्ट बनाइए और सारे आपके जितने फैक्ट्स, अ, नियरली अभी तक हम 20 फैक्ट्स, अ, देख चुके हैं वो सभी आपको नोट डाउन करते हुए चलना है। Dance of eunuch, dance of eunuch भी बहुत फेमस पोएम है कमला सुरैया की। So dance of eunuchs is a fine, fine poem by Kamala Das, as we know. It is an autobiographical tone. तो आपने अभी तक जितना देखा होगा उसमें ऑटोबायोग्राफिकल, अ, टोन आप लोगों को देखने को मिलता है, या ये एक, अ, उनकी क्वालिटी है। कन्फेशनल ये वर्ड, ऑटोबायोग्राफिकल, ये सभी वर्ड आप कमला दास से रिलेट कर सकते हैं। The poet sympathise with eunuchs, और इसमें इस पोएम में उन्होंने यूनक्स से सिंपैथी शो की है। The eunuch dance in the heat of the sun, और जो यूनक जो हैं वो डांस करते हैं काफ़ी गर्मी में। Their costumes, makeup and their passion with which they dance suggest the, uh, female delicacy. और उनका जो कॉस्ट्यूम है, उनका जो मेकअप है, उनका जो पैशन है, वो सभी चीज़ें फीमेल डेलिकेसी को शो करती हैं। Their outward appearance and joy is, uh, Contrasted with their inward sadness. और जो उनका जो बाहर उनका जॉय जो दिखाई देता है, उनका अपीयरेंस जो दिखाई देता है, मीन्स जैसा तड़कता धड़कता उनका पूरा अपीयरेंस है और उनके बाहर जो खुशी वो दिखाते हैं वो बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट है जो उनके इनवर्ड, उनके अंदर जो सैडनेस है। कई बार जो इंसान होता है वो अंदर जिस तरह से है वो बाहर उसका ठीक अपोजिट देखने को मिलता है। तो यही चीज़ें यूनक, जो डांस ऑफ यूनक्स हैं, पोइट्री है, उसमें कॉन्ट्रास्ट दिखाया गया है कि कैसे वो अंदर हैं और किस तरह से वो बाहर शो कर रहे हैं। Actually there is no joy in their heart, they can't even dream of happiness. और ये बहुत ही हम कह सकते हैं कि उनका जो जॉय है, एक इंसान, nobody wants to be eunuch, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो यूनक बनना चाहता हो या रहना चाहता हो। और उनकी जो even they can't even dream of happiness, और उनकी कोई हैप्पीनेस के लिए कोई वो ड्रीम भी नहीं कर सकते उस चीज़ को। तो ये चीज़ शो करने की कोशिश की गई है। In the poem a request, a poetess Kamala Das realizes that her life is meaningless. और एक पोएम उन्होंने एक लिखी थी अ रिक्वेस्ट, उसमें उन्होंने शो किया है कि उनकी लाइफ बिल्कुल मीनिंगलेस है। She is alone and her life colourless, design of crumbling patterns. और उनकी जो लाइफ है वो बिल्कुल क्रम्बलिंग पैटर्न की तरह है, क्रम्बलिंग टूटते हुए पैटर्न की तरह। Although occasionally seen as an attention grabber in her early years, she is now seen as one of the most formative influence in Indian English poetry. और वो काफ़ी इन्फ्लुएंशियल एक इंडियन इंडियन इंग्लिश पोइट्री में उनका, उनकी जगह है। In 2009 the Times called her the mother of modern English Indian poetry. तो ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है कि the mother of Indian English poetry किसे कहा जाता है। Her last book title the kept women, तो ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि उनकी जो लास्ट बुक थी वो कौन सी है। तो ये है आपकी the kept women and other stories featuring translation of her short stories was published posthumously. और ये पोस्टमसली पब्लिश हुई थी, उनकी डेथ होने के बाद ये पब्लिश हुई थी। Kamala Das is known for her controversial writing where she openly talks about restrictions imposed on women. जो कमला दास है वो अपनी कंट्रोवर्शियल राइटिंग के लिए जानी जाती है। विवादास्पद जो जो चीज़ें उन्होंने लिखी हैं, उन्होंने उन चीज़ों के लिए लिखा है कि जो वुमेन के ऊपर जो भी रेस्ट्रिक्शन है उन चीज़ों को, को लेकर उन्होंने हमेशा लिखा है। She is known for her rebellious nature against the conventions. और जो भी कन्वेंशन है, जो भी रिवाज है, उनके अगेंस्ट उन्होंने जो रेबल किया है, विद्रोह किया है, उस नेचर की वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा जाना जाता है। उनकी जो पोइट्री है वो देख लीजिए आप, it is the sirens, the summer in Calcutta. So the sirens and the summer in Calcutta.
थर्ड जो है आपकी the descendant, the old play house and the other poems. अब यहाँ पे जो एक कंफ्यूजन आप लोगों को हो रहा होगा वो ये है कि जो फर्स्ट पोएट्री है वो तो है आपकी समर इन कैलकाटा, तो poetry means collection of poems, और जो द सायरन उन्होंने लिखी थी वो 1964 में लिखी थी। तो अगर हम पोइट्री का कलेक्शन की बात करें तो आपका है summer in Calcutta, but poem जो होगी वो द सायरन होगी। बट यूजुअली जो आंसर माना जाता है वो समर इन कैलकाटा ही लिया जाता है जब पोएम की बात आती है। The descendant 1967, 1973, the old play house and other poems. So 73 uh, old play house, you can remember. 67 descendants. So how many descendants were there? 67. Old, how many playhouses were there? 73. Stranger time, 77 strange time, you can say, okay, because there are 77 uh, minute hour. Okay, so in 1 hour there are 60 minutes, and if there will be 77, so it will be strange time. Okay, tonight at, uh, 79, uh, you know, at 79. So 79 is, uh, never happens, so you can take it, uh, an awkward thing, so you will remember this one. Tonight this savage right उन्होंने लिखी थी विद प्रीतिश नंदी के साथ में उन्होंने ये लिखा था। Collected poem 1984, 1985 the Annamalai poems, and 97 only the soul knows how to sing. My mother at 66, ये important poem है क्योंकि ये आपकी आ, क्लास ट्वेल्थ की भी पोएम है, इसलिए इस पोएम को आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, इसके बारे में चीज़ें पता आ, होनी चाहिए आप लोगों को, क्योंकि आपके जो सिलेबस से हैं वो कुछ चीज़ें पिक करेंगे। जैसे कि आ, आप लोगों में से किसी ने पूछा था मुझे कि जो इलेवन ट्वेल्थ है उस सिलेबस को भी उन्होंने रखा है, बट उसमें से आएगा क्या, तो उसमें से इसी इसी तरह की छोटी छोटी चीज़ें आ जाएंगी। वैसे तो मैंने जो कोर्स में ये सारी चीज़ें डाली हैं जिससे कि आप लोगों को ये चीज़ें याद हो जाएं, ऑलराइट, इनडायरेक्टली। बट अगर आप इसे फोकस करना चाहते हैं तो क्योंकि ये ट्वेल्थ के सिलेबस में पोएम है, इसे आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। स्टीफन स्पेंडर की भी एक पोएम है जो इलेवन, ये ट्वेल्थ में आपके पास में स्टीफन स्पेंडर की है, elementary school slum, so you can read that one as well. तो with this we end this video. तो आप लोगों को कमला दास के बारे में मोस्ट ऑफ चीज़ें इसमें मैंने बताई हैं, और in future we will be making a detail video on her poetry. ये पोइट्री को हम इनसाइड हम देखेंगे और आप लोग होपफुली अच्छी तैयारी कर रहे होंगे जो शेड्यूल आप लोगों को दिया हुआ है। तो ये जो पीडीएफ है वो आपको श्योर लेक्चर में मिल जाएगी, और इसी के साथ ख़त्म करते हैं इसको और मिलते हैं दूसरे चैप्टर में।